नमश्कार दोस्तो स्वागत आपस अब सब्सक्राइब यूटूब चैनल पर मैं आपका दोस्ता के जनरा जो लेकर आता रहता हूं बहुत ही बहते इन वीडियो दोस्तों आज इससे डैमेज हो सकता है अच्छा खासा तो आप इसको अगर आपके पास यह गन है तो आप इसको गलत जी के यूज ना करें और आज की इस वीडियो के अंदर हम हमारे पास कुछ प्रॉडक्ट्स है कुछ मतलब कुछ आइटम से हमारे पास जिनके उपर हम इसको शूट करके इसको एम करेंगे मतलब एम करके शूट करेंगे उल्टा बोल दिया वहने और देखेंगे मतलब यह किस हद तक इसकी जो पैलेट से वह उसको डैमेज कर सकती है हाम फुल कर सकती है हाम पहुंचा सकती है तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए प्लीज और साथी साथ मेर अले यह जो जो गुद्स इसकी जो शूटिंग टैस्टिंग करने वाले है मतलब इसकी तैस्टिंग करने वाले हैं मतलब जो जो करेंगे हम चर्च के अंदर दोस्तो यह हमारे इडिया का सबसे पुराना च souvent साल से भी उपर इसको हो गये चर्च को और यह अभी तक इसकी भी एक वीडियो बना दूँगा साथ के साथ ही तो अभी हम चलते हैं अंदर और मैं आपको दिखाऊंगा कि मतलब ये इसकी जो ये जो हमारी गन है इसकी जो डैमिज परसेंटेज है वो कैसी होने वाली है साथ ही साथ मैं आपको इसकी पैलेट्स भी दिखा देता हूं बहुत छोटी सी है ये चने के दाने के बराबर है मतलब और ये अलमेनियम की है तो आप इस पे अगर जादा दम लगाओगे ते पिचक भी सकती है मतलब जादा कुछ खास हामिय नहीं करती लेकिन फिर भी जब गन से निकलती है एक एर के प्रेशर से निकलती है तो इसके के अंदर भी थोड़ी बहुत फोर्स लगती है जिसकी वजह से ये डैमेज कर सकती है अब चलते हैं अंदर और अंदर से मैं आपको चर्च दिखाता हूं हमारा जो चर्च यह कैसा है इसके अंदर मतलब इसके अंदर मतलब इसली आए क्योंकि यहां पर बिल्कुल खाली है हम अब पैलेट्स लोड करते हैं लोड करने के लिए हमको जो हमारी हतेली है इससे जो इसके आगे की जो यह नली है इसके उपर जोड से मारना होगा जिससे यह खुल के और इसका जो यह एरिया है इसके अंदर लगती है यहां पर पैलेट्स तो मैं पैलेट्स लगा देता ह कि यह लोड और जैसे ही मैं ट्रिगर दबाऊंगा गोल यह निकलेगी धाएं इतनी तेज भी आवाज नहीं करेगी वो थोड़ा सा जादा हो गया तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और सबसे पहले मैं इसको ट्राइ करने वाला हूँ कैन के उपर और यह रही हमारी कैन इस क कर दिए इसके अंदर पैलेट्स और अब हम एम करने वाले हैं सामने उस रखी हुई कोगोगोला की कैन को और देखते हैं किसको कितना डैमेज पहुचा पाती है तो आब स्टार्ट करते हैं हमारी शूटिंग आब मैं मारने वाला हूँ हमारे टार्गेट के उपर गोली थ् पढ़ी तो है डैमेज तो हुआ है नहीं यार इसको तो कुछ भी नहीं हुआ देखो किसी भी तरफ से कुछ भी नहीं हुआ बिल्कुल एकदम किलियर है तो फर्स्ट तो यह पार कर गई एक बार और हम ट्राइ मारेंगे इसके उपर शायद क्या पता एक बार और बारने से हो जाए इस बार हम थोड़ा जो डिस्टैंसिंग है हमारा वो थोड़ा पास कर देते हैं ठीक है आ कर दोड़ा मोरा पकार तो यह भी जाए तो अपिर जबार बार हम चाँ कर दोड़ा इस मैं पाद़ाओ उटाए बार को पाद़ाँ पाई यह देखो बाई कैन की तरफ दिखाता है वाई कैन को देखो आप तो यह देखो भाई बिलकुल अंदर और में को लगता है वी भी गोली सके अंदर ही है शायद गोली अभी भी इसके अंदर ही है और यह ऐसे एक दम से फूट गई थी तो अब यह तो चुकी है डैमेज और अब हमारा नेक्स्ट जो टारगेट आ चुका है वो आने वाला इससे बहतर तो देखते हैं वो क्या करता है इसको तो रखता है फ्लाल साइड में अब दोस कि पोप्षो चार्ज हो यार यह तो बीटी हो गई यह तो चार्ज ओन ही नहीं हो पा रहा चार्जिंग यह पता नहीं है या नहीं है बहुत गंदी बीटी हो गई यार यह तो चार्ज ही नहीं हो रहा थोड़ा कुछ करते हैं एक बार और ट्राय मारते हैं भावा यह तो ओ नहीं नहीं उपा रहा है और क्या करें अब ऐसे करते हैं एक बार बिना इसको आउन किये उए इसकी स्क्रीन पर ही टेस्ट करते हैं अभी देख लो आप बिल्कुल इसके जो टैप देख लो एक दम चारद तरफ से बिल्कुल इसकी स्क्रीन एक दम नहीं है कहीं से भी करते हैं अब इसका डेमिज देखते हैं अब किता हुगा है वह इस पर कुछ नहीं हुआ बिल्कुल भी एकदम कुछ भी नहीं हुआ भी तो बिल्कुल ठीक है परफेक्ट लिए एकदम चार्ज नहीं है वरना मैं आपको दिखाता है इसको ऑन गर के एक बार और टेस्ट करते है चलो एक बार और इसको टेस्ट करते है और वो रहा हमारा एम और यह नहीं हमारी गन तो अब करते हैं वापिस एक बार और शूट और देखते हैं क्या होता है 3 2 1 भाई और हमें एक बार और नाकामी का स्वाद चकना पड़ा क्योंकि अब ही तक इसके अपर कुछ नहीं हुआ बल्ला बिल्कुल माइनर सा स्क्रैच भी नहीं आया यह देख पार हो आप यह मेरे जो जो यह सारे फिंगर प्रिंट्स है और कुछ नहीं बिल्कुल यह तो वैसा का व वारा लास्ट अटेक है और इसके अपनर देखते हैं से दो पहले जो अटेक थे उसमें हमें नाकामी का स्वाद चकना पड़ा तो इस बार विजय हूं किसी की भी जय है मारत माता की जय है और थ्री टू वार्ड भाई अब देखते हैं इसके अंदर क्या हुआ मेभी अब ओ भाई तीसरी बार तीन बार बैक टो बैक अटेक मारने के पाद भी एक स्क्रैच तक खरोच तक नहीं आई तो इससे पता चल गया कि हमारी जो ये गन है इसकी जो पैलेट्स है वो मोबाईल को नहीं तोड सकती मेभी शायद इसके अंदर हमें कुछ और करके शायद कोई और इसके अंदर केमेस्ट्री लगानी पड़ेगी कुछ और जुगार लगाना पड़ेगा तब शायद कर से के लेकिन आज की वीडियो के अंदर तो हमें पता चल गया कि ये नहीं तोड सकती मोबाईल की स्क्रीन को तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज पैनल को सस्क्राइब करना ना बूले फिर मिलते हैं किसी ऐसी अगली वीडियो में तब तक के लिए जाहिन